दोस्तों जस्ट अभी कुछ देर पहले टाटा पावर की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है और साथ ही साथ में इस वीडियो के अंदर मैं तीन डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को भी कवर करूंगा। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं दोस्तों, सबसे पहले टाटा पावर के बड़े अपडेट्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद में डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को कवर करूंगा। तो एक चीज तो आप सबको ही पता है कि टाटा पावर यहाँ पे आए दिन नए चार्जिंग पॉइंट्स को इंस्टॉल करते रहता है एंड यहाँ पे काफी बड़ी अपडेट निकल के आई है। बेसिकली सितंबर वाले क्वार्टर के अंदर में टाटा पावर ने अब तक का सबसे ज्यादा डेवलपमेंट किया है अपने ईवी चार्जिंग पॉइंट्स के अंदर में। टाटा पावर ने यहाँ पे सितंबर 2023 वाले यानी कि लास्ट क्वार्टर के अंदर में यहाँ पे 180 ईवी बस के चार्जिंग पॉइंट्स को इंस्टॉल किया है। ये अब तक का सबसे बड़ा डेवलपमेंट है चार्जिंग पॉइंट्स के अंदर में टाटा पावर द्वारा। एंड अगर आप इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें, मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर आप इसे कंपेयर करें तो 22% की ग्रोथ यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है चार्जिंग पॉइंट्स इंस्टॉलेशन डेवलपमेंट के अंदर में। मतलब ये जो कंपनी टाटा पावर का जो चार्जिंग नेटवर्क है वो 22% से बढ़ा है as compare to last quarter, जो कि काफी अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है टाटा पावर के नए चार्जिंग पॉइंट्स के अंदर में। एंड अगर इसी रफ्तार से टाटा पावर ग्रो करता रहा तो आने वाले टाइम में काफी ज्यादा कवरेज यहाँ पे टाटा पावर कर लेगा, जो कि लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली टाटा पावर को काफी बेनिफिट यहाँ पे पहुंचाएगा। और साथ ही साथ में अगर एक और अपडेट को मैं कवर करूं तो यहाँ पे मनी कंट्रोल की एक रिपोर्ट के अंदर में काफी बड़ी अपडेट निकल के आई है। बेसिकली शेयर खान, जो कि एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है इंडिया के अंदर में, I am definitely sure आपने कहीं ना कहीं से शेयर खान का नाम जरूर से सुना होगा। स्टॉक मार्केट के ऊपर में भी काफी लंबे टाइम से काम कर रहा है। अभी टाटा पावर का जो स्टॉक प्राइस है वो टू हंड्रेड सिक्सटी टू रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड शेयर खान ने जो है टाटा पावर के स्टॉक के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो टू हंड्रेड एटी फाइव रुपीस का दिया है। तो लगभग टू हंड्रेड सिक्सटी टू रुपीस से लेकर के टू हंड्रेड एटी फाइव रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे शेयर खान एक्सपेक्ट करके चल रहा है टाटा पावर के स्टॉक के अंदर में। तो ये भी एक काफी पॉजिटिव अपडेट है। दो अपडेट्स निकल के आई हैं, दोनों की दोनों काफी ज्यादा पॉजिटिव हैं। जरूर से आपको टाटा पावर के स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए। अब ये तो हो गई टाटा पावर की अपडेट की बात। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं डिविडेंड अनाउंसमेंट्स की। तो पहली कंपनी का नाम है यूनिपार्ट्स इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 540 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है एट रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है oil India limited. Oil India का जो स्टॉक प्राइस है वो थ्री हंड्रेड थर्टीन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की रहने वाली है।
अगले एंड लास्ट स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है शरत इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है वो सिर्फ फिफ्टी सेवन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट टू फाइव रुपीस का, यानी कि हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको मात्र पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की रहने वाली है। इन तीनों में से आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी टाटा पावर की तरफ से और साथ ही साथ में तीन डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को भी मैंने कवर किया। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.